लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइटिन को प्रेस करें अल्ट्रा चैनल्स करेंदान अल्सक्राइब करें लुप्सूंध। कर दो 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 बजर्बर कर दो क्या नर्म कि अब तो कि अब कि अब कान भाई कब तक हम लोग के आ रुखना पड़ेगा जब तक आग ठंडी नहीं हो जाएगी क्या कि तुमुच पे कोईला रगड ना मुच बढ़ जाएगी अरे करतार यहां मुझे गुटन सी मज़िस हो रही है किशान फिकर न कर कुछी घंटों में अंधेरा हो जाएगा हम लोग यहां से खिसक लेंगे वैसे भी किसी पे तरह आज हम लोग को यह श्याट छोड़कर जाना होगा किशान कहां जा रहा तू खान भाई बाहर जाकर आजादी की हवा को चूमना चाहता हूं किशान वो दर्वादा नहीं खोलेगा तू कान भाई कान भाई हम लोग बरी तरह से बढ़ गए यहां चारो तरह से पोलिस ने घहर लिया हमको कभी है पोलिस है इधर से निकल दे हैं भागो है हमकर तंप और भीो जिर एक हाँ प्रग्विर बजे बहुत दुख हुआ है और इससे भी ज्यादा ताजब। ऐसा पहली बार हुआ है कि तुमारी जेल से भागने में कोई काम्याब हुआ है। वो भी एक नहीं पांच-पांच कैदी। टेक केर देम और यह वोग दिस विल लॉट रपीट अगेन। यह सार। शाबाश। कमाल कर दिया तुम लोगोंने। जिन्दगी में पहली बार जेलर अगुवीर सिंग के इजाज़त के बिना। उसके जेल से कोई बाहर निकला है। सर। अगर आपसे इजादत मांगते तो क्या आप हमें जाने देते थे। ने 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 मैंने ने कहा। इन लोग ने मुसे कहा था। आज के बाद इस जेल से भागने का ख्याल तुम्हारे दिल में तो क्या। इस जेल के किसी भी खैदी के दिल में नहीं आएगा। पब्लिक प्रोसीकुटर होने के बावजूद आपने अचानक इस्तिफा कैसे दे दिया। आपने जवाब नहीं दिया। आपके इस्तिफा देने का कारेंट कहीं उस कतल के केस में आपकी हार तो नहीं। मैडम प्लीज कुछ सो जवाब दीजे। आप लोग अपने साथ साथ मेरा भी वक्त बरबाद कर रहे हैं। मुझे आपके किसी सवाल का जवाब नहीं देना है। मुझे इस्तिफा देना था मैंने दे दिया। बस, excuse me. क्या कहा डॉक्टर ने? कुछ दिनों के लिए गायत ली को पागल खाने में रखने के लिए कहा है। उसके कोई जरुरत नहीं। घर पे भी हम उसकी देख भाल कर सकते हैं। क्यों नहीं। अब तो तुम्हारे पास वक्त ही वक्त है। वकालत से इस्तिफा जो दे दिया है तुमने। मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था, गीता, कि कल तक जो खानून की पुजारन से, आज वही खानून को अपना दुश्मन समझ बैठेगी। कानून की इस पुजारन को कानून का दुश्मन किसने बनाया। कि आप अच्छे तरह जानते ही भया, खुद कानून ने। मुझी बचाव जाएं आजएं लिखी decentralized, कि मैं अचली सीएं था, कि मासी खे मझे something him? मझी भी जाएं, मुझी भी जाओ, कि मैं मुझी बचाव जाओ, मूझी गन्यों 거예요, कि कि मॉढई या कि जाओ मोच्छ में था, मोच्छी वएं था, मैं सपने था। विजिन दो, विजिन दो, रूता रहता है सला, अबे, फासी लगनी है लग जाएगी, चोवीस घंटे में क्या अठाइस बार फासी के सपने देखता रहता है, लगता है पुलीस ने जूटा केस बना दिया इनका, ये जिले क्या करेंगे खून किसी का, जिरा बुला उपन को, जोड़ ना इसको, भूड़ आ इसको, भूड़ भूड़ दालोगा, जोड़ दालोगा, ओए शाने, तेरी तरह अपनी पत्नी के आशे को नहीं मार ढाना था इनोंने, जानता है क्यूं मारा था उस साले को, हाँ, ए बताना, हम तीरो आलग गरग मजब के आनाद, एक साथ जो भी रोटी के तुपड़ा हमें मिला हम तीरो ने मिल बाट कर खाया है और जाते हो हम जैसे लोगों पर क्या लिगा कि हमारी बस्ती में मदभ के नाम पे जो दंगा हुआ वह हम लग नहीं कर वाया अपने चारों तरफ तबहीं देखी जलते हुए जोपड़े आसु बेवा औरते यतीम बच्चे देख सकता है तुम लोग तुम लोग तुम लोग ने सोच लिया के जिस सफेल पॉश को तुम लोग नेता कहते हो उसे हम जिंता नहीं छोड़ेंगे कर दीए, मार ड़ाला उसे टुक्डे टुक्डे कर दीए उसके क्या गलत की हमने क्या अधमा से ब्रहे हटरेक्व पाप है अगर है तो हाँ हम लोग अपरादि है mig海 ये बकार है। इसलिए हर पसाध में जब तक्छ एक सरनेता नहीं मारा जाएगा ऐसे पसाद बन नहीं होंगे ऐसे पसाद होते रहेंगे हमेशा होते रहेंगे झाल के रहेंगे किशन दिवानों पर यूँ लकीरे मिटाने से किसमत की रेखायं बदलने जाएंगे और फियो दिन किने से दिन बढ़ नहीं जाएंगे किशन पहली जनवरी जिस दिन आनी है उसी दिन आएगी ना एक दिन पहले ना एक दिन बाद क्लाओ है कि मैं अभी नहीं मरना चाहता Jud сов कि कारे अभी क्यों है अ मैं कवी नहीं मरना चाहता किशन मरना नहीं मरना चाहता कारध्य ंभी तक हम लोगों ंच्शन सिंदेजी में देखा ही क्या है ठीक बोला तूब Message जवानी में कदम रखा और मरने का भी दिन आ गया कबिर भाई कुछ कीजे न आप तो कुछ कीजे न प्लीज ए कि अब उन तुम लोगों से कुछ कम मजबूर नहीं है समझा क्या ज़रा सोच अगर अब उन कुछ कर सकता है तो अभी तक यहां नहीं बैठा रहता क्या उस दिन के बाद जेलर ने पहरा बहुत बढ़ा दिया है इस जेल के हर दीवार हर दर्वाजे को अपनी तरह मजबूत कर दिया है किशन यहां से भागना मुश्किली नहीं बलके नामुमकिने समझा क्या लिकिन उस नामुमकिन काम को मैं मुमकिन कर सकते हूं इसलिए कि लोही कि दर्वाजे ताकस से टूटे ना टूटे अकल से खोली जरूर जा सकते हैं मैं तुम लोगों को मौत की मूँ से निकाल कर जिंदिकी की तरफ ले जाओंगी मगर उसके बदले तुम्हें मेरा काम करना होगा मैं तुम लोगों पर कोई अश्तान नहीं कर रही हूं तुम्ह जो हम जैसे काइडी ही आपके कामा सकते हैं वक्त आने पर वो भी बताओंगी विल्हाल इतना बताओंगी हर साल दो अक्तोबर को इस जेल में जशन मनाए जाता है इस पार आप लोगों के लिए इस जेल में वो दिन आखरी दिन होगा है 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 ह झाल झाल चोड़ी चोड़ी सड़क नहीं कोई दड़क या भड़क नहीं उचे उचे घर नहीं लपणा जगडा तर नहीं शोशराबा यहां नहीं खूल खड़ाबा यहां नहीं कहने बाले जे कहे फर यहां बड़ी खुशहाली दे ताली दे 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 ताली दे ताली दे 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 ताली जोड़ी जोड़ी सड़क नहीं कोई धड़क या भड़क नहीं उचे उचे घर नहीं लफड़ा जगड़ा कर नहीं शोर शराबा यहां नहीं खुन खराबा यहां नहीं कहने वाले जेल गहें पर यहां बड़ी खुशहाली देटाली, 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 देटाली देटाली, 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 देटाली हसी उडाए यार, हमारी बात कोई न माने हम कैसे अंदर आए है, कोई भी न जाने बाहर जीना है, तो यारो, पैसा चाहिए खाना पीना है, तो यारो, पैसा चाहिए नौकरी मांगों तो, सरकार पैसा मांगे खाली घुमों तो, दो त्यार पैसा मांगे टैक्सी चलाओं, हावलार पैसा मांगे घर जो जाओं तो, परिवार पैसा मांगे किसी बैंक में मेरा कोई खाना नहीं कोई फोकच में खाना खिलाता नहीं अपना तो ये कहना है हमको अंदर रहना है यहां तो अपनी जिंदगी है टेंशन से खाली देतली, देतली, देतली देतली, देतhãली D.A.O D.A.O कर दो अ कर दो कर दो कर दो दूपिजिए तंट पिना दिगरी के ताम यहां सबको मिले काम करते ही ताम यहां सबको मिले यहां टाइम से रोठी सबको मिले दाल, चावल, बोटी सब को मिले बिन भाड की खोली सब को मिले अरे यार, अम चोली सब को मिले आज का दिन भी अच्छा दिन है, सुन्दर बड़ा मुहूरत है तुम जैसे लोगों की प्यारे, बाहर बहुत जरूरत है बाहर जाओ, जाके दुनिया वालों को समझाओ सुभो शाम मरने वालों को तुम जी ना सिखलाओ जो भी बाहर जाएगा, वो जीवन भर पच्छाएगा बाहर जाके मिले की हमको नफरत घुर्बत काली दे ताली, दे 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 ताली दे ताली, दे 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 ताली चोड़ी चोड़ी सडक नहीं, कोई दड़क या भड़क नहीं उंचे उंचे घर नहीं, लपड़ा जगड़ा घर नहीं शो शराबा यहाँ नहीं, खुन खराबा यहाँ नहीं कहने बाले जेल कहें, पर यहाँ बड़े खुशिहाली दे ताली, दे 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 ताली दे ताली, दे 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 ताली यह चेह नोप मोद कर दिना आते हैं प्रूंज मृष्ट बosta है किशन? किशन थेखन। जले लेक् podría। जले मांथ यहां निया गीद्ध मौदू अरे बोरोरो वरोरो इंत आरे लेत अले अरे लड़ू क्यों खाया तुने किशन किशन अबे तेरी उठाओ साथ भार चल तुझे मैं मुझे लड़ू जाएए लड़ू भी देताओ दे दाली और ताली भी देताओ तुझे मैं देताओ ताली किशन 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 इंस्पेक्टर, कोई भी गाड़ी बिना चेकिंग के नहीं जानी चाहिए, समचे? येस मैडम पहले गेट फुलवाओ येस मैडम, हावलदार, गेट खुल दो हलो, ये सर, क्या, बोलो, पुलिस जीब में है, हावलदार, गाड़ी मिकलो, फिचा करो उनका हावल जावलदार, जाफन कर देब दो कर दो कर दो जापन, हावल जावलदार औरा야 हावल कर कर कि इतने दिलों के बाद हम सब लोग पहली बार आजाद इसे सास ले सकते हैं कोई रब करें अब वो जेलर हमें कभी पकड़नों पाए सच बोलता है यार अगर जेलर ने अपने को नहीं पकड़ा और गौड की मेरबानी रही तो अपना बाकी का खब्लाई मस्ती में कटखेगा क्या वोलता है विटू यार यार अच्वर अच्वर कर दो कर दो कर दो कर दो कर कि अधिक पौलिस की नजरों से बचने के लिए बहुत अच्छी जगा है यहां दिन में भी कोई आता जाता नहीं कि आसपास के बस्ती वालों का यह कहना है कि ये भूतों का डेरा है भूतों का डेरा है दुनिया में कोई बूत परेत कोई जंगली जानवर इस इनसान नाम क यह जानवर से जादा खतरनाग नहीं होता, नुकसान तो सिर्फ जीते जाकते इंसान ही पहुंचाते, यह तुम लोगों का कमरा है, तुम्हारे खाने पीने का साब इंतजाम में कर चुकी हूँ, बस अपने हाथों से पका कर खाना होगा, एक बात और, मेरी जरुरत का सारा सामान मेरे कमरे में मौज़ूत है, तुम लोगों का मेरी फिक्र करने के कोई जरुरत नहीं, अरे किशन, यह बीच साल बाद पिक्चर का लोकेशन नहीं लगता ते रहे को, खान भाई, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, यह रास क्या है, और हमें यहाँ पर क्यों लेके आई, बताओ ना खान भाई, जीरा गोली की फैक्टरी खोल ने लाई है है क्था बोला तु जीरा गोलीजी की फैक्टरी में आप अन्रों क्या करेंगे आप्ले लड्लू जो अरथ हमको इतना खज्म मोल लेके यहां पे लाई है यह जगा यह राशन पुछ कुछ हाड़ियों वाली गारी याद है को बहुत बड़ी प्लानिंग लगती है मामूली बात नहीं है मेरे को लगता ही आप उनको फासी के बंदे से इसलिए बचा कर लाई है ताकि आप उनको आराम से खुली हवा में मरवा सके ओए ठीक कह रहे हो कभीर पाई चलोट मुझे भी लगता है इसने कोई बहुत बड़ा सोता रहता शला टेंजर काम सोचका रखाया हमारे लिए उसने सोचा है न हमने तो नहीं कर दो कर दो कर दो नहीं को कारी के बाइद कर दो क्या सर हमारा सामान से बराव ट्रक लेकर कोई बाग गया किस दरफ गये वो लोग कभिर भाई ये क्या जिशा ग्रिनेड है ग्रिनेड बोटा पखोल देख देख अरे केविन कभिर भाई इन बॉक्स में हमारी सारी मुझीबतों का हल है ये इतने सारे ग्रेनेड अब हमारा कोई बाल बाका करने की बात कर रहा है जे सातंगवादी का ये ट्रक है न उसे अगर पता चल गया के तूसके डबो में जहाक रहा है तो अपना सब कुछ बाका हो ज कि नहिए इया है पांग सारी आख प्रोडूस शॉड़ सारी गवाया Apollo अब्सुरूग cobra चल्दियाओ कमान, कमान, जल्मी करो चलो तरब देखो बाग गई साले चलो, चलो चलो कमान वापस चली आए क्या समझते हैं आप लोग जेल से निकल कर अपना फासे कफंधव ही छोड़कर आई हो शायद आप लोग नहीं जानते यहाँ आकर भी मौत आप लोगों के सरस्टली नहीं यहाँ से भागने के सिर्फ दो ही रास्ते हैं एक जेल की तरफ जाता है जहां पोलिस शिकारी कुत्तों के तरह आपकी तलाश में हैं और दूसरा रास्ता मौत की तरफ जाता है जहां इतने बड़े गैर कानूनी धंदे चलते ही कि अंजान आदमी को देखते ही गोली मारतेते ही अगर आप लोग मेरा साथ छोड़कर गए तो जिंदेगे आप लोगों का साथ छोड़ देगे अपना एक मकसद पूरा करने के लिए आप लोगों को जेल से आजाद करके यहां लाए हूं मैं वादा करती हूं मेरा मकसद पूरा होते ही आप लोगों का आजादि महीं दिल पहूंगी किशन ये गन मुझे दे दू आगे हमरी काम आएगे कि खाया को आएगे करने भी आपी आपलादि मुझे आपा sic एक प्र eux कनाना कि आपकर आपकर इपिन parano three fak जादी के लिए तयार होकर तुनिय शादी की बाजी मार हिली गीता क्या करूं गायत्री मुझे तेरा और मेरे भाईया का हाल देकर बहुत तरस आता है मेरी डोली तेरी घर जाएगी तब ही तो तेरी डोली इस घर में आएगी हाँ सच के रहे हूं गायत्री यह समाद सेवा छोड़ अपना घर बसा ले वरना जिंदीगी भर कुमारी रह जाएगी शादी तो करनी है बस इंतजार तो इस बात का है कि एक पार धनकपुर गाउं में वो टैम बन जाए जिस काम का पीड़ा में ने उठाया है वो पूरा हो जाए ओफो गीता अरे भी बाते बंद करो बाहर चलो महमान इंतजार कर रहे हैं तुम्हारा अच्छा आप सिर्फ यह कहने के लिए आए जी ने मैं साथ-साथ मैं यह भी देखने आया हूं कि कहीं हमारे मेजर साब चोरी छिपे खिड़की से सबसे पहले हमारी बहन के पास तो नहीं आ गए है काइतरी भाई मैंने तो सुना था कि यह फॉजी लोग वक्स के बड़े पावंद होते हैं क्या टाइम हुआ है यह मेजर का रहे गया हाओ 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 हुआ हाओ है तो तो अधित स्वाँ धाव जैसा करते है है क्या हुआ है यहाँ आप यहाँ तो अह्याँ बहुत देर हो चुकी है की दो की दो की दो की दो दो दो. दो दो. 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 कीता, होनी को कौन टाल सकता है? कीता, मरें को क्यों माती हो? बस क्या, कीता, मेजर अरजुन ऐसी मर जाएगा, क्या? अरे दिलवाले हैं? और दिलवाले तो दिलनिया लेकर ही जाएंगे आजा, जपीपा, ठंड पे गई. अरजुन, तुझे फॉज में किसने मेजर बना दिया? अरे तुझे तो किसी नाटक कंप्री में होना चाहिए था. इक आइतरी, मुझे माफ कर देना. एक निट. गीता, मुझे माफ कर दो, मैं कान पकरता हूँ. नाफ पकरता हूँ. देखो, तुम्हारे पाओं परता हूँ, गीता. गीता, मुझे माफ कर दो ना. अरे यार, मैं क्या करता? मालूम है, मैं तो वक्त पर आ रहा था. लेकिन रास्ते में मेरी मुद्भेड कुछ आतंगवादियों से होगी. और मुझे मालूम था कि अगर मैं यहां पराने में लेट होगया तो आप लोग बहुत नाराज होंगे. तो आपकी नाराज़गी को कम करने के लिए मैंने थोड़ी सी एक्टिंग कर दी, बस. अरे, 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 अरे. I'm sorry, कीता. मुझे माफ करतो. देखो, सब लोग देख रहे हैं. मंगनी की रसम पूरी कर लो. आज के बाद अगर दुबारा कभी ऐसा मज़ा किया, तो याद रखनो, सुन्दे के बर मैं तुमसे बात नहीं करूँगी हो. I'm sorry. अर्चुन, ये बार-बार अंगुठी क्या देख रहे हो? अपनी किसमत पर नास कर रहा हूं, कि तुम्हारी जैसी हसी मैं जबीं से मेरी मंगनी हो गई. अर्चुन, प्लीज, देरे बोलो. देरे क्यों? मैं कोई पार्सी बावा हो क्या? पार्सी बावा को डरफोक समझता है क्या? दिखता नहीं है, तिन बच्चा पएड़ा किया है. इक तो मला, ममी से तो डर देओ. तो राट को डटा हूं, दिन में छोड़ी डटा हूं. समझ में नहीं आता. मेरा पारा तुम जैसे से क्यों पड़ गया? खुश किसमत हो इसलिए. वो क्या है ना? हमारे जैसे जवान मर्द इस दुनिया में बहुत कम है. अपनी मूँ से अपनी तारीफ. दूसरों से बुलवा दूँ. नो, प्लीज, थैंक यू. अजिता, पूछ लेते हैं यही पर बहुत हुआ है. अजिता, पूछ लेते हैं. यही पर बैठे हुए सब. मैडम, मैडम यह मेरी होने वाली बीबी जानना चाहती है कि मैं हैंड्सम हूं के नहीं. बताएं को. अरे, तुम तो बहुत ही हैंसम हो. देखा, इनसे भी पूछ लेते हैं. अरे, बताएं ना. अरे, ने, पूछ ने मैं क्या पूछ? अचलो, एक ग्लास बेर पेते हो और बीस पेका नशा हो जाता है तुम्हारा यह हुसन है. जादा रोमैंटिक बनने के कोशिश मत करना, प्लीज. चलो, बैटो. कोशिश? अरे, रोमैंस तो मेरी नस्ब नस्ब में भरा हुआ है. मैं तो बच्पन से ही रोमैंटिक हूं कीता. और जानती हो, जब मैं 80 साल का भी हो जाओंगा तो तुम्हारे लिए यह गाना काओंगा अरे, गाये ना, तुझे मालूम नहीं, तुझ पे को रुबान में भी जान, अब सुन्दर तो तुम होई, वो पंजाबी में केते न, बाच्चाओ, वो पंजाबी में क्या केते हैं? वो सोनीकुडी का के? आ, सोनीकुडी, मैं तो हूँ पागल मुंडा, तु है मेरी सोनीक मैं तो हूँ पागल मुंडा, तु है मेरी सोनीकुडी मैं तो हूँ पागल मुंडा, तु है मेरी सोनीकुडी हाँ, लेके दिल के पिहरेगों, भूल-भूल मेरी कहा उड़िये प्रस दे में खड़ा है, जित पेक्यों आरा है पेदे पीछे, खड़ा है तु दिवाना, बड़ा है रभा, आई वो सीवत बड़ी मैं तो हूँ पागल मुंडा, तु है मेरी सोनीकुडी खाले के दिल के पिहरेगों, भूल-भूल मेरी कहा उड़ि कि अचा उड़ाऊ है, तु है अे खाले के अच्ताओ मेरी मैं तु है, पाले के अचा है, वो बड़ा है शड़िये ।-बड़ा है वो तू है, य्यू रभा है उड़ब उड़ा है वाले के अचारी पतली कमर से तुमका जो माहरे हो जाएं पागल सारे कोवारे पतली कमर से तुमका जो माहरे हो जाएं पागल सारे कोवारे मिर्ची के जैजी बोली नैनों से मारे कोली देखो तो चहरे से लगती है बोली देखा कही नो एसा अलारी उल्टी चलारे चाहत की गारी मीरी मर्जी ना जाने, मीरी बते ना पने, छीरे है राओ मेरी के माने मैं तो हूँ पागल मुन्डा, तु है मेरी सोडी कुडी लेके दिल के पिंजरे को बुल-बुल मेरी कहा उडी लेके बुल-बुल-बुल-बुल-बुल तिखी हसीना, मी जी का काहारी, कप तक रहेगी ऐसे काहारी लेके मैं डोली आऊँ, हथी घोडे भिलाऊँ, दिवानी दुल हमें तुछको बनाऊँ तेरी है तेरी मीदी जवानी, मैं भी बनूंगी खावो की राणी जल्मी बाजी ना हरना, एसे आहे ना भरना, तीरी ही बाओं में ही जीना परना मैं तो हूँ पागल मुन्ना, तु है मेरी सोड़ी कुड़ी लेके दिल के बिंजरे को बुल-बुल मेरी कहां होगी असे दिल में खड़ा है जित बेक्यू आणा है मेरे पीछे पड़ा है तुदी वाना बड़ा है रभावा आई मुसीमत बड़ी मैं तो हूँ पागल मुन्ना, तु है मेरी सोड़ी कुड़ी लेके दिल के बिंजरे को बुल-बुल मेरी कहां कुड़ी हाँ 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 अर्फ क्या कर रहेthon चोड़ो मुझे ऌरे बाहे बहे शादी की है तुमको दुनिया के पहले मर्द नहीं हो जिसने शादी की है तो क्या हूँआ मुझे तैयार होब निया हो च्जोड़ मैं कहीं नहीं जा रही हूं कोई आने वाला है कौन तुम्हें क्यूं बताओं कौन आने वाला है है मेरा कुई अपना तुम्हारा अपना कौन है जिसे मैं बहुत प्यार करने लगी हूं प्यार करने लगी हूं कौन है किटा वही जिसके बदन की खुश्पू मैं अपने रोम बताँ न गीता बताँ क्या साच साच धखो एक ताइ और करता है शट्वन्स हो जाए झाल झाल छूम् गर्म मीश मीशान दिर्वान सुरुपन विवियाख उक्रम् धिरंसुपन अजमिर दुनिरिकर निरियम चिता काश पाश वास अजेएं चिता काश वह ओन काश वह जता है किरी नहां किरा क्यान ने को दितनी शां किरी शां करा नहां का रेका हर जाँ हर दो ठाओ को कไร daha जार याओ कर दो खरेदन हम यस्य मों यस्य THIS अ क्सफिकर पर उस अ पाई लागो अंकल ये तरह हो राहूल आओ अमालको सस्रियकाल ये भॉले नात बक्षिए नागरा जी मेरे बच्चे के हलत बड़ी खराब है डक्टर ने कहा है आपरेशन के लिए शेहर जाना होगा रावली से 10,000 रुपे दे दो जाए हो मालिक वही तुम्हारे घर के छत को कुछ हो गया था ठीक हो गया जिनके सर पर आपकी छत्र चाया हो मालिक उनके सर से छत कौन चीन सकता है आप ही के लोग तो बना कर गए हैं जाए भॉले नात आप जैसा दियोता इंसान अगर इस हम तो स्रिप बांटने वाले हैं मालिक की किरप आप के खम हों घहे क होडaha हे जिसतिन तुमारे वेटी की शादी होगी उस दिन निसम्कुछ भी अगे आप हमारे पास चले यहाना हम बाप बनकर इसकी विदाय करेंगे जय भॉले नाथ यह आपको इस बेटी के लिए भी करना होगा मालिक स्यानी हो गया सोचता हूं इसके हाथ पिले कर तूं इसकी चिंता तो हमें होनी चाहिए रामु काका आपको नहीं बस आप वर ढूंडिये और इसकी शादी की तक यारियां कीजे जी हमाली जी अंकल 20,000 रुपे दे दो इन्हें जी जए भॉले नाथ यह ले क्या बात है देखते नहीं आजकर है कहां क्यों जल्दी चलो राहूल बेटे हमें पास के गाउं के मंदिर में भी पूजा करने जाना है आया अंकल हां की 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 जए ते जए जए ईफ़ो देखते हैं आप लोगों को यहां पहुंचने में कोई तगलीफ तो नहीं गुई नहीं नागरास साहब कोई खास नहीं राउल बेटे ज़र सेंपल दिखाओ आये देखें नागरा साहब आप ऐसी और कितने गंज हमें सप्लाई कर सकते हैं इंटरनेशनल मार्किट में हत्यारों के सबसे बड़े वैपारी हैं नागराज जी अगर यह चाहें तो दुनिया की हर एक आदमी के हाथ में हत्यार दे सकते हैं वेरी गुद आप लोग अपना अद्वांस जमा करा दीजे माल आपको परसों शाम तक मिल जाएगा पंचम उन लड़कों का पता चला जिन्होंने हमारे ट्रक को उड़ा ली जाने की कोशिश की थी नहीं नागराज मेरे खयाल से गाओं के बाहर से आयोए को छोटे मोटे चोड थे फरार हो गए सर यह सब उस ट्रक ड्रावर की वज़े से हुआ मैं उसे आपके पास लाही रहा था मगर आपके डर से रास्ते मुझे अपने आपको कोली मार ली और तुम जिन्दा हमारे सामने चले आए गोडाउन में सही सलामत माल पहुचाने की जिम्मेदारी वोस ट्रावर की नहीं तुम्हारी थी इसलिए हर मैंने हम तुम्हे इतने बड़ी तनखा देते हैं इस जगा को अपना गड़ बनाने के लिए हमने बहुत बड़ी कुर्बानियां दी है और हमारे यहां जो गलती करता है उसे भी कुर्बानी देनी पड़ती है पंचम इसके लाश को उठवा कर सखत के उस पार भेगवा दो रहुल तुम्हे एपोर्ट जाना होगा जी अंकल पुछ होगे नहीं किसलिए क्या अंकल आज बाभी अमेरिका से वापस आ रही है बाभी पानी रे पानी तेरा रंग कैसा जिसमें मिलाए लगे उस अबे बंदर के बच्चे मुझे देखे क्या मिलेगा जैजाब बंदर भाई मैं तो मजा कर रहा था अब नाराज होगे मेरा थोड़ी सी बेज़दी कहा कि आपकी आप मेरी दिकाल रहे है ने ने मुझे माफ कर दीजे प्लीज परे कपड़े छोड़ दीजे प्लीज मेरे बंदर भाई मेरे कपड़े दो दीजे आप जाता रहे अरे बंदर भाई में आपको एक कजन येले खिलाऊंगा जोड़ देजन आराज अपने सब्सक्राइब आपको बंदर भाई आपको एक कजन येले खिलाऊंगा यह प्लड़ी फूल तेरी यहिम्मत तुने इनके सर से स्कार्फ रिकाल लिया हिम्मत और जूरत ने दोस्त मजबूरी है मजबूर तो तु अब होगा जब नागराजी तेरे हाथ पर तोड़ देंगे लेचनर इसको नहीं मैडम मैडम आपने मुझे पैचाना प्लीज मुझे बचा लिजे कौन है यह बग्तमीज डैड इसी ने बाबेगी चुनरी तारी थी जान मुझ कर नहीं उतारी साहब सरकार आप मुझे सबसे शरीफ आदमी लगते इससे पहले कि वह कसाई नागराज मेरी बोटी बोटी कर दे उस राक्षा से आप मुझे बचा लिजे ना प्लीज मैं आपके पाउद बाता हूँ प्लीज बचा लिजे आपके हमारा ही नाम नागराज है पूरा नाम पॉल नागराजी ने जाओ इसे यह बैंट सब यह यह सूर पाइए यह सूर रहे कि यह समझे यह ना उनको यह उस वक्त जिस हालत में था इसके पास उसके सिवाई और कोई जारा नहीं था प्लीज जादी छोड़ दीजे ना तो कहती है तो छोड़ देता हूं थांक यू छोड़ दो इसे फिर क्या हुआ क्या हुआ वो मुझे देखती रह गई मैं भी उसे देखता रह गया वो मेरे पास आई और कहने लगी किशान फेक नहीं थोड़ा सकम कर दे है कानबाई मैं मैं फेक रह पैक यह यह उस लड़की が संब प्रइए ञान तो पताए चाहिए हुआ उस लड़की ने अपनी हमेली में अपने डाडी के अखके सामने प्यार के निशानी के तौर पर मुझे अपनी छुन्डरी रिखार कर देनी है यह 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 वह सब तो ठीक है लेकिन उसका घर का है ''jia हétais er घर अबेकरतार आ तो आया जल्वी आना आया हाँ अरे हवेली बोल हवेली महल राज महल तुझे देखने हैं हाँ वो देख एक दिन यार तुम चारों लोग मुझे मिलने भई पर आओगे यार मेरी लाइफ तो एकदम सेट हो गई खिश्ञ आःज के बाद तुम उस हवेली की तरफ नहीं जाओगे क्यों उस आलिशान हवेली की बुर्अथ गरीबों की लाशों पर रखे गई किर में अगे रोशनी नहीं मासूमों के घुक है। अ क्यों यह अन्य क्या लड़की है यार पंदर भाई यार आप ऐसे केले खाते रहोगे या मेरा काम करने का भी सोचोगे देखो काम स्यादा मुश्किल नहीं है यार कल तूने किशन के कपड़े चुराए तो आज इसके कपड़े चुराने तू इसके कपड़े चुरा और मैं तुछे टाटूंगा नहीं मतलब झूटमूट टाटूंगा तू नाराज की होता है मेरा थोड़ा बहुत काम मनजेगा और हां गौड से प्रेयर भी करूँगा कि आपको एक अची सी प्यारी सी बंदरिया मिल जाए अरो वा इसको तो आइडिया पसंद लागया बॉस यह अरे मेरे कप्रे अरे मेरे कप्रे अरे मेरे कप्रे मेरे वोटे होए गाउगी लड़कों को छेड़ेगा तू यह कपड़े पेन लीजे ना मैं यह साड़ी मैं यहां से लटका देता हूं तो उस तरफ मैं बंदर का ख्याल रखूँगा और आगे इस तरफ कपड़े बदलीजेगा ठीक है जी आपको गाउ में पहले तो कभी नहीं देखा परदेशी हो हाँ हूँ तो परदेशी खूमने आया था या लेकिन आप सोच रहों कि यहीं बस जाओं वो क्यों क्यों कि यह गाउं ही इतना सुन्दर है और इस गाउं से भी ज़्यादा सुन्दर इस गाउं के लोग है आये आपको घर छोड़ देता हूँ जी नहीं अगर मुझे गाउं में आपके साथ किसी ने देख लिया तो हजारों बाते हो जाएंगी और मेरे डैडी वो तो तुम्हें गोली से मार देंगे अच्छा और अगर मैं तुम्हारे डैडी के पास तुम्हारा हाथ मांगने गया तो हाई तुझे तो मैं अपना बना करी रहूंगा हाई तुम लोग का खांदा रापून को एकदम पोसुन दे रहे हम लोग सब यही है तो आज ही कुछ हो जाता तो क्यों रिटा ठीक है रहा हूना मैं देखो कौन है लोग आता देखो ना कौन है आप धना जी राओ भीका जी राओ पातिल लेकिन आप है कौन मी चैहा एला ओड़कता ले क्या केविन चा बाप बाप यह एला बापको पैचानता निया देवा अरे सकू तु स्वामी तुमी देवा देवा तुमी जिन्दा अभी तक जिन्दा और तेरे को क्या लगा सा कुराणी के मैं वान टू थीरी हो गया असका काई इस इसलिए तु दूसरा लेगिन किया आ क्या क्या अटा काई सांगू क्या बोलू कोई ना बदे फीस साल पहले जो भुचा लाया था ना तुम तो मेरे से बिछड़ गया मैं तो अख्यली रह गे थी ना और मेरे पेट में तुम्हारा बच्चा इसको पालने के लिए सिवाने चेम से समुझे पती दिया जिसने मुझे समाज में मान दिया महवद दिया अगर चेम से ही होता ना तो मैं तुम्हारे बच्चे के साथ दरबादर की ठोगरे घाती कॉलापूर की राणी बहुत हो गया बहुत हो गया तुमने क्या समझा तुम फिर से आप उनको गदा बनाएगा है यह पासकर तेरा मतलब क्या है यह ले पगड़ अब यार क्या करता तु एक संत्रा नहीं समा सकता अब मेरी शादी कैसे होगी पासकर इसे बंदूक कहते हैं यह बच्चों के खेलने की चीज नहीं है अगर यह चल जाये ना तो खोपड़ी उड़ जाती है आप उनको कि दर संत्रा उड़ाने का है आप उनको खोपड़ी चुड़ाने का है ना चल अब इसे प्यार से छोड़ दे चड़ू पासकल क्या है कि आप उनके भाई ने तेरी चोकरी को पसंद किया है अभी लफड़ा नीचे समझा क्या चल रहे यह लिजे आपके अंगूर पासकल अंकल यह मेरा आइडिया नहीं था मुझे माफ कर देना बाई यह कुमाल करता है मरे रिष्टा मांगने को आता है वो भी दादागीरी से वाया यह खत में आपको इसलिए लिख रहे ही हूं कि राखे का दिना रहा है मैं जानती हूं आप मुस्से बहुत नाराज होंगे हो सकता है मेरी राखे आपको बूलना करें लेकिन आप अच्छी धरा जानते हैं अपने किस मजबूरी की वज़े से आपके पांचों काईदियों को मैंने फरार करवाया है इतना वादा करते हूं भाया अगर अपना मकस किषन करकार कहां चली थे सब लो यह फाइल इस बात का खुला सुबूत है कि उन पांचों कैदियों को तुम्हारी बहन ने फरार करवाया है और तुमने उसकी मजद की है चेले रगवीर अब तुम इस लायक नहीं रहे कि जेट की जिम्मेदारी तुम पर सुपी जाए यू और नॉट अन्ली सस्पेंड़ यू आर डिसमिस्ट तु यहां क्या कर रहा है चल बाग यहां से भाग मैं उन दोनों की तरह तेरे चक्कर में नहीं आने वाला भाग जाए यहां से नहीं तो यही तेरी टिप्री टैट कर दूआ चल अरे अरे देख जाओ तो यह बात है इसी लड़की की चान खत्रे में है अराम जाजा जाए यह जोड़ मैं करता हूँ छोड़ कौने में तू चलिए यहां से जानता नहीं कौनों में तू नहीं जानता मैं कौन हूँ जानने कभी नहीं है जात जात अपका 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 बहुत बहुत शुक्रिया आप सही वक्तपर आगे बना आपका वक्त सही था इसलिए मैं आ गया वरना मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था आपकी मदद करने का याजने मेरे लाख बुरा सही लेकिन फिर भी मैं किसी पर जुल्म होता नहीं देख सकता कौन कहता है आप बुरे हैं मेरे लिए तो किसी देवता से कम नहीं आप किसी देवता से कम नहीं आप बुरे हैं दिल में कुछ होने लगा चैन मेरा खोने लगा दिल में कुछ होने लगा होने देना होने देना चैन मेरा खोने लगा महकी जवानी बहके नजारे हैंडी हावाई जलते शरारे उफ्ये सुहाना समा प्यार का दिल में कुछ होने लगा होने देना होने देना चैन मेरा खोने लगा होने देना खोने देना मैं हो तेरा मजनू तू है मेरी लैला सड़कों पे घुमूँगा बन के तेरा छैला होगा कहां ऐसा सोदाई दीवाना पारल नहो जाए जरह इसको समझाना हाँ जो तू कहे मैं करके दिखाओ तेरे लिए मैं मर के दिखाओ मौका यही तो है एकरार का दिल में कुछ होने लगा होने देना होने देना चैन मेरा खोने लगा होने देना होने देना मेरा खोने देना जाए पारल नहीं क्यों समझे रे जीरो, तू मेरी हिरोईन है, मैं हूँ तेरा हिरो तू छोड़ दे जानी, ये फिल्मों का चकर, ना मैं कोई एक्ट्रेस, ना तू कोई एक्टर हाँ, उस दिन खुलेगा तेश्मत का ताला, जिस दिन मिलेगा एक फिल्म वाला, दावा है जाना तेरे यार का दिल में कुछ होने लगा, होने देना, होने देना, चैन मेरा खोने लगा, होने देना, खोने देना पलकों में रख लूँगी तु है मिरा का जल तन से लगा लूँगी तु है मिरा चल ये मत भरी आखें ये मस्ता ना मुखडा अच्छा नहीं लगता ये दूर का दुखडा अच्छी लगे है ये तेरी बातें कैसे गुजारू तनहा में रातें दामन पकर लेना दिलदार का दिल में कुछ होने लगा होने देना होने देना चैन मेरा खोने लगा होने देना खोने देना महकी जवानी बहके नजारे थंडी हवाई जलते शरारे उफ्ये सोहना सा मा प्यार का दिल में कुछ होने लगा होने देना होने देना चैन मेरा खोने लगा होने देना तो ने देना ओहो क्या बात है बाई किस खुशी में दिन में भी शराप पी जा रही है अरे खान भाई हमारे दोस्त कर्तार हमें छोड़ कर जा रहे थे आप नहीं जाएंगे इसे खुशी में यह ले किया रहे है तुम होगे ना गए रहे मेरे बार में उस दिन तुमने मेरा बंदूग छिन लिया लेकिन आज जब पासकल आज अपन कोई रिष्टा विष्टा नहीं लेकर आए समझा क्या पासकल अपन दारुपी नेकले आए और अज का दिन तुम मेरे को आजका दीन हम सब लोगों को पोकट में दारुपी लाएंगा आँ अरे तकि अख़ा बड़त सब लोग खूब पीए और हम सब कापकेट खाली करता रहे करता रहे करता रहे इसलिए आजका दिन हम दुश्मन को भी माफ कर देता है अपन को भी आरे पास्टाल अंकल, जारे ये तो बताओ, आज का दिन इतना खास क्यों है? क्या पूजता है मैन, आज का दिन साल का पहला दिन मरे। पहला दिन क्या? फर्स्ट जाने वरी मरे। तु दारू पीता रहे, केलेंडर का तो पता ही नहीं तेरे कूँ पहली जन्मरी लटकने वाला दिन अगर आज की दिन हम लोग वहां होते तो क्या होता कुछ नहीं होता स्वर्ग में बैठे शराब पीते आरे वो सब तो ठीक है पन्द अब उनकी लाइफ का तो दी एंड हो गया होता न तो सच बना केविन हम लोगों को गीता जी का शुक्र म हम सब लोग जितना भी वक्त जीएंगे ना लीटाजी का एहसान मानेंगे एहसान चुकाने के लिए मैं तुम लोगों को माखा नहीं दूंगा तो किसी ने भागने की कोशिश की क्या समझते थे तुम लोग कि मैं तुम्हें छोड़ दूंगा अरे अगर तुम लोग पाता वहां से भी ढूंड निकालता है वो वर्दी जो मेरी शान थी जिसके लिए मैं जीता था मरता था तुम लोगों के जेल से भागने की वज़े से मेरी वो वर्दी उतर गई और अब मैं तुम लोगों को फासी के फंदे पर चढ़ा कर ये अपनी वो वर्दी पहनूंगा जेलर साब आप पांच मिटर की वर्दी पहनने के लिए हम पांच लोगों की जान ले लेंगे मेरी बहन गीता कहा है नहीं मालूम अच्छा नहीं मालूम खैर कोई बात नहीं अपनी बहन का बता मैं तुम लोगों से बाद में जेल में भ्यूगल वालूँगा अब चलाओ चलाओ अरे शक्का काईगा वात पर बुब दरवादे कुल चलाओ दरवादे कुलता हूँ अंदर बंद कर दूँ झाल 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 है कर तंस नो कर गो कर गो कर के यहह किको घंख वेन खोल लो एख और खोल ना यार खोड़ार जो किसी ने भागने की कोशिश की ए चुप चाप जगे में बैठे लो हाँ हाँ जेलर चला गोली लेकन एक चीज समझ ले जिसे भी गोली लगेगी वो गिरेगा तेरी तरफ और अगर इस वेन में तेरी तरफ वजन ज़रा सभी बढ़ गया तो ये वेन जाएगी सीधी खाई में अपना फर्स पूरा करने के लिए अगर मेरी जान भी चली जाए तो इसका मुझे दुख नहीं होगा आज पहली तारीक है तुम लोगों की फासी का तिन और आज ये के दिन तुम मरोगे फासी पे लटक कर या पहाड से किरकर केवन तु खोल ताला ये गोली नहीं चला सकता केवन ताला खोल अरे चला देगा कि ये क्या बगवास कर रहे हो तुम अगर आपको बिस्वास नहीं आता तो अपने आदमी से पूछतो ये तो वहीं मौजूद था जी किशन कहां चले गए थे कितनी बार आप लोगों को समझाए कि इससर आप लोगों का आजादी से घुमना चीक नहीं है बस्ते में किसी ने पहचान लिया या पुलिस ने देख लिया तो क्या करोगे जान से जाओगे मैं यहां कबसे खत लिकर बैची हूँ और तुम मेंसे किसी का पता ही नहीं खत ये खत किसके लिए गिता जी अपने भाया को इतवार को राखी है ना गबराओ नहीं यहां का पता नहीं लिखा है और तुम भी यह से किसी दूसरी जगे से पोस्ट कर देना ये लो खान भाई किस जगा से खत पोस्ट करें जो ये जेलर साब को मिल सके मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा जीता जोप नीचा जाओ तुम्हारा केल खत्म हो चुका है भाई लोग अपन को तो भार कुछ लफ़ा लगता है इनको रुकना होगा तुम नेचे आती हो यह मैं उपराऊ डीचे पार यह यग मैं यह पुद़ को तुम्हार के पिए यहार के उनको रग़ लोग और दो शर किया कि तो ही डरमाशी कर दो द कि इtrack इताजी गन्पेको इताजी उताजी का घजता उताजी वोख खाओनी येको इताजी, इताजी गkäँ! मैर्ती दक ददाले जो दोलूगा इताजी!! यां! किसंग! किसंग! कर्भाइ! किसंग! किसंग, तो जगश्टियोगा! तो गवरामत किसंग, तो जगश्टियोगा! तुँ! किसंग! किसंग, बुपाओ! केविन! परजा मेरा राथते से! केविन, मेरा रात्ता चोड़! क्या समझ्धी वह अपने आपको? समझ्धी कै वह अपने आपको? कटपुत नहीं हम उसके हातों में? हमारे जिंदगी जिंदगी नहीं! उसकी कपत नहीं! करतारा वो अपर के साथ कुछ भी कर सकती है आप उनको दुष्ट बढ़के सामने निहाता कुटों की तारा मरने के लिए छोड़ सकती है और आप उन कुछ नहीं करेगा हाँ बोल बहरी होगी क्या पुदिर तिला तिला के गला भड़ी हाम लोगा करेंगे तेरा वो अशर करूंगा के तो आइंदा किसी मर्द की सिंदगी के साथ के लगार नहीं करेगी हाँ कै कियो रुक्यों गई जान लेना चाथे हो जान लेना चाथे हो इस तो थुणना चाथे हो करो जो करना है करो कि इससे अच्छा मोगा तुम्हें कहा मिलेगा इतनी बेबस औरत और कब हो सकते हैं तुम दोनों को फासी के फंदे से बचाकर जिंदेगी देनी की सजा तो मुझे मिल लेगी चाहिए कि मेरे फुक्तिली नहीं मुझबूरी थी जो आज मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकी यह बंदग मैं तुम्हें देनी ही वाली थी लेकिन लेकिन मुझे से फाक था बात मताना हूं मैं तुम लोगों को कुनेगार नहीं इंसान साबश कर लाई थी यहां विश्वास दोड़ दिया है तुम दोनोंने मेरा मैं तुम लोगों की शक्र तक देखना नहीं चाहती चले जाओ यहां से चले जाओ किता जी के हालत बहुत खराब है किशन जल्दी से बस्ती जाकर किसी डॉक्टर या दाई को लाना होगा जल्दी चलो इस ब्हुत मार लगी है क्या बहुत दर्द हो रहा है क्या तु इतना खुश क्यों है रहे कौन मैं तो बहुत दुखी हूँ मंट मरूं के साथ यृजब प्रॉब्लम को कैसिसं लुजब एक प्रॉब्लम मॉन रहा हम तो लगता है नियुतườwhy लोग नियुत कॉल ऍरल्म मॉने उटारहे से सफेंग के सबस 202 परकोन बॉक्तव में बूल Wak इतना पुरा हम लोगों के साथ हुआ है न, उससे पुरा तो उन लोगों के साथ होगा, समझे? जारो तरो से घरलो, कोई भी बजने न पाए, जाओ, वे! राड, यहाँ कोई भी नहीं है, लगता है भाग गई साने, उड़ा दो सानी जगे को! शायद इसी को किसमत कहते है, खाल, अगर वो पास किलब उनको साही टाइम पर नहीं बताता और यहां नहीं लाता, तो अपन लोग भी उस जगे के साथ उड़ी जाते हैं बोड़ी गए होते तो अच्छा होता, कम से कम शर्मिंद्र के साथ हमें जीना तो नहीं पड़ता कबीर, गुस्य और जजबात में आके हम लोग उने बहुत बड़ी गलती कर ली है, हम बहुत बड़ी गलती कर बैठे हैं कबीर गीता जी, आप देखिए, वो दोनों हम लोगों से कैसे दूर दूर अलग अलग रहने लगे हैं किशन ठीक कह रहा है, गीता जी, वो दोनों अपनी गलती पे बहुत शर्मिंदा है, अब तो उन्हें माफ कर दीजिए प्लीज माफ कर दू, उन लोगों का माफ कर दू जिन्होंने मैंने कभी सोचा भी नहीं था, कि वो लोग ऐसे नीच हरकत कर सकते हैं कितना नीच ही गिर सकते हैं गीता जी, हम जानते हूंनोंने बहुत घट यह हरकत किये लेकित गलती तो इंसान से ही होती है, ना हाँ, इंसान समशकरी में उन्हें यह अपने साथ लाई थी, ताकि में नागराज से अपना बदला ले सकती नागराज ने मेरी खुशियों में आख लगा थी मेरा सारा सुक्षय इंचीन लिया अर्चुन से शादी करके मैं कितनी खुश थी मैं कितनी खुश्टी भाई ताक, ये बैंगन ये गाजर और ये घोबी दे दीजी आदादा किलो कदू नहीं लेंगी लेले लेले बेबे, ये मेजर अरजुन सिंग की खास पसंद है अरजुन सिंग की लेले लेले अरजुन, तुम? ओए सोड़ेओ, मैं तेनु बहुत फ्यार करना मुलाई मारके पागल होगे, क्या अच्छी अच्छा कदू नहीं ते मेन्दू तो ले जा ओए, ओए सोड़ेओ माजी माजी नहीं आजी मला माहित आये, माहित आये अरजुन लाग कदू को बावर तो ना कहसे काई, काई माज अरचुन? मी तुसा प्रेमी हाग कदू घ्याउंटाग फुटाज ले जा, ले जा जा, जा अरे कहार कदू कदू को जमीन पर इंए माहित आप, अरे बाहित जी कहा जवाद ने कहा रहा new मालूम क्या, अगर हमने अपनी लगाई को नहीकि ख़िलाया कदू क्हा दी ख़ोन को नख़ोन काई सार्जुन किसी अर्जुन को नहीं रहर बाई था बोलो ना. नहीं जांते अर्ज्र को, में नहीं भात करुँगे. सॉरी मैं तो मजाग कर रहा था. जाए जाए ये हमारी फीवी है, घर में जाक कि रोम Sinds करो ना, मार्कर में के अलना मचा Watts Chat up तुम यहां से जाना नहीं हुआ हलो वीजर रर्जु साइंग यस सार रिपोर्ट नना पुर हमेजएटली यस सार आला रिपोर्ट चुड़े सार थैंक्यू सार ब्रिगेडिया साप का फोन था फॉरंट जी पर बुलाया होगा ठीक है तो तुम जाओ तुम क्या समझती हो तुम्हें चोड़कर जाने को मेरा चीछ चाह रहा है लेकिन क्या करूं धनकपुर में टेररिस्ट एक्टिविटीज फिर से बढ़ गई है और एमजेंसी में मुझे बलाया है यह जान तुम इस तरह नाराज होगी तो मैं जान नहीं पाऊंगा देखो मैं कोशिश करके एक हफ्ते में वापिस लोटाओंगा चलो जलो भी मुस्क्रादो मुस्क्रादो अब ही देखो मेरे जाने के बाद मेरे अचीकव बच्चीकु कच्चीकु क्या होता है यह हमारे me legendary वालों के code words अच्छा अच्छा मेरी तरह बच्चीकु मतलब बच्चा इसकी तरह और कच्चीकु मतलब चांद से प्यारा तुमारी तरह अब बहुत हो गया मजाग अरे एक सीरिस बात सुनो क्या कई मैने होगे गाहितरी को धनकपूर गए हुए कई उसके इंदिजार में मेरे बढ़िया बुढ़े नहीं हो जाए तो उसे कहना अगर गाउंवालों के लिए डैम बना लिया हो तो प्लीज घर जल्दी वापस आ जा नहीं बन सकता दिन रात की गड़ी मेहनत के बाद माओं मिन सीका कागजाथ पास करवाये हैं और आप कैथे कि या डैम नहीं बन सकता क्यों नहीं बन सकता क्या आप नहीं चाहते कि धनकपूर गाउं स्वर्ग बने यहाँ की अनक्वार्घ अपने यहाँ के किसान LEGC घच. मुटी रोजी से मौताज ना हो तु कह रहा का जाती है यहां के लोग खुशाल नहीं है शांत राहुल बेटे शांत तो जो कुछ भी कहना चाहती है मैं अच्छी तरह समझ रहा हूंगा एद्री इस गाओं के खुशाली और इसके तरकी के लिए अगर हमें अपना महल भी गिराना पड़े तो हम पीछे नहीं अटेंगे मगर बरसों पुराने इस शिप के मंदिर को किसी भी हालत में हम डूपने नहीं देंगे लेकिन ये मंदिर तो पहाड़ी के उपर है ये कैसे डूप सकता है इस गाओं में डैम बने उससे हमें कोई अतराज है लेकिन अगर उस डैम के दिवारों ने जवाब दे दिया तो जानते हो क्या होगा डैम के पानी के जोर से सारा का सारा गाओं बह जाएगा ये मंदिर चूटकर पानी में डूप जाएगा सब के सब तबाव बर्मात हो जाएगे क्या आप लोग चाते हैं कि आपके साथ ऐसा हो नहीं, हमें डेम नहीं, मंदिर चाहिए, मंदिर चाहिए भॉले नाथ अब यहाँ खड़ी क्यों है सुन लिया ना तुने सारे गाउं का फैसला दिवार पर सर मारने से क्या फाइदा तेरा सर ही पटेगा तू जा सर फूटने का अगर डर होता तो इस काम का बीड़ा में अपने सर नहीं लेती एक बात याद रखना अगर भोले भाले गाउंवालों को भरकाना आसान है तो उन्हें समझाना भी कोई मुश्किल नहीं इस गाउं में डैम ज़रूर बनेगा चोड़ो मुझे नहीं चोड़ो मुझे चोड़ो चोड़ो मुझे इन कुंडों के हाथों मुझे यहाँ पर जबरतस्ती लाकर तुम ने मेरी शक को यकी में बदल दिया है कि तुम कोई सादू नहीं बलके सादू के रूप में वो शेतान हो जिसने अपने फाइदे के लिए इस गाउं में कभी डैम बनने नहीं दिया बहुत बोलती हो तुम अफसोस हमें सुनने की आदब नहीं बॉले नाथ की तीसरी आँख है हम और जब यह आँख खुलती है तो जिन्दगी मौक में बदल जाती है इसका वो हशर करो क्या इंदा कोई ऐसी गुस्ताखी करने की जुर्रत ना करे तैम बनवाएगी हाँ गावाबाद को कि हमें बर्बाद करना चाहती है हुआ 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 है रोमत का इदरी रोमत अब तेरा भाईया क्या है ए नागराज जरत पर अपनी जांग की बादी लगा कर जब फौजी सारे देश की माभेलों की इज़त की रक्षा करता है आज तुने उसी पौजी की बेहन को हाथ लगाया रोमत तुम मेंसे कोई जिन्दा नहीं बचेगा जान गया अब जान गया यही है वो देश्ट्रोही बहुत अंकवादी जिसके आदमी सरहत पर स्मगलिंग करते है नागराज तु सिर्फ मेरी बेहन का ही नहीं मेरी मा का भी गुरेकार है उस मा का जिसे हम भारत मा कहते है हरामजादे इसी की कोख से जनम लेकर इसी की देको प्राप्या उसे चली कराई तु यही पुरेना कर दो आहे लुप सरे के लुप से लुप से मखशा एजना वुप सुल एड़ार्दmek만 Ск स्थ्यू टाझना किर रुप सैंसे लुप सरे कर रुप से लुप भी का रुप सिर्पर्दकु … लुप सबस्बस्तर लग में ऱुप NHS बड़क रिजये जए एंज हो जए एंज है, आए मैं आए, एंज है, आए, पहां आए, पहां है. बहँ्या बहँ है अपवार, लोर्प नीट 15 इनना लई परणा मार डालूगा इसे मार डाला मेरे बहिया को इननों बार डाला को मार डाला गाहायतरी कुछ नही हूए मुझे गाहतरी तू भाग याओए भाग तुयाओए इवाग और टुझे अपोर तैकल भूकूर थारिट इवाड़ क्रों करें साया में तुझे नोग आए एए ए फुझे साला हो तुझे प्लिस को लिए जो आए नाटिशन है तुझा उचा कुछ नीवार तो प्लीस को ब्ला करा. एहीं मैंनी नीवारूँगा। मैं प्लीस को लेंगे राती हूँ… मेरे झाट को माई डाला। एहीं, नागराज। इल्ना नहें। लक्टाय मुर्गिया, जा जा देख देख देखना जा जा पर गया सरहत के पार फैंक तो इस किलाश को देश का एक सच्चा सिपाही आतंक वादियों के साथ लड़ता हुआ शहीद हो गया जै भुलेनाथ आज ही चांद काहों खोके रहे गया बादिलों के निकली नेरा कर गया कर अधिल जा आज हो लड़ता हुआ पारो प्लों के ने ग जगर나 उननाद को Bean शर्मानी चाहिए आप लोगों के इस तरह का मजाग करते हुए इनकी तो आज है थो मुझे हमेशा थंग करने की हरे आज करवा चोह थे सुबे से मैं भूकी प्यासे इनकी लंबी उमर के लिए दुआ कर रही हूँ और आप लोग और आप लोग भी इनके साथ मिलकर इस नाटक में शामिल हो गए आज मजाग के भी हद्ध हो गए चलिया अर्जुन जी उठियो बहुत होगिया मजाग अर्जुन अर्जुन प्लीज उठो अर्जुन मेरे पहले से कहा तो दुबार ऐसा मजा करोगे में तुमसे कभी बात नहीं करूगी इस सब क्या लगारा का है चल्ला अर्जुन उठो अर्जुन नहीं उठोगी तो मैं जा रही हूँ अर्जुन अज करवा शओधिर आज के दिन ऐसा मत करो प्लीज देखो मैं रो पड़ोगी अर्जुन अर्जुन प्लीज उठो जीटा अर्जुन अर्जुन अब कभी नहीं उठेगा अब इनके साथ मिलकर मैं आप लोगं की बातों में नहीं आने वाली हूँ अर्जुन अर्जुन मुल्त बरदाश नहीं हुरा अर्जुन चलो अर्जुन कर दो. मेजर अर्जुन सिंग का गति धनकपुर में हुआ लेकिन उनकी लाश सरहद पर पाई गई फिर आप दावे के साथ कैसे कह सकते हैं कि उनका गतल नागराज नहीं किया है क्या उसका कोई चश्मतीत गवाँ या कोई ठोस सबूत है आपके पास सबूत है मैलोड सबूत है कि लड़की जिसने अपने भाई का खतल करते हुए इस नागराज को अपने आँखों से देखा है मैलोड वकील साहिवा शायद इस बात को भूल रही है कि अदालत पागलों की गवाहियों को नहीं मानती और ये लड़की बिल्कुल पागल है जिसका सबूत मैं आपको पेश कर चुका हूँ अदालत को इस बात से कोई मतलब नहीं कि लड़की पागल थी या हो गए आप सरफ ये बताइए कि लड़की पागल है या नहीं पाई प्रिव अजूत। प्रिव अध तैनल ये वै इदイ कर typ । लेकिन ये लड़की तो कुछ भी नहीं बोल पा रहे हैं इस लड़की के हालत में सब कुछ बोल दिया मैं लेकिन कानून हालात पर नहीं सबूत पर गौर करता है पब्लिक प्रोसेक्योटर ने ऐसा कोई भी गवाव और सबूत इस अदालत में पेश नहीं किया है जिससे ये थाबित हो सके कि मेजर अरजुन सिंग्हा कतल नागराज ने किया है लेहाजा ये अदालत नागराज को बाइज़त परी करती है अब कानून हमें तुम सिखाओगी दिस इस कंटेंट ऑफ कोर्ट पब्लिक प्रसी किटर हम चाहें तो तुम्हें अभी इस पेशे से डिस्पिस कर सकते हैं उसके कोई जरुते में लौड आपके फैसले ने कानून पर से मेरे विश्वास उठा दिया आप मुझे के डिस्पिस करोगे? किस पेशे दे में कुल रिदेर करती हूँ मुवार्ट वगिल साथ मुवार्ट थांक्यू आई चाहिए देखागी शांद बंचम शांद किसी आनी बिल्ली है खंबा तो नोचे की आज इसने तुमारे मुपर तमाचा मारा है लेकिन कुछी दिनों बाद यह अपने ही हाथों से अपने ही मुपर तमाचा मारेगी जो मर गया उसके खं में क्यों अपनी जवानी बरबाद कर रही है मेरे नाम का एक मंगल सूत्र अपने गले में डाल ले रानी बना कर रखेंगे हम तुझे अपनी जूटी जीत पर इतनी कुछी मत मना ना अगराज तो सिर्फ कानून के अदाल से बचा है लेकिन मेरी अदालत में तो कल भी गुनेगार था और आज भी कानून से ना इंसाफ इशाइदी से लिए हुई है कि तेरा इंसाफ में हाथों से कर सको तेरी मौत किती और क्या हाथों नहीं मेरे हाथों होगी सिर्फ मेरे हाथों मेरे हुई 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 है सिर भशे टेरία और टामए तो हुई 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 चब्ड़ो भीजिसार को शीना उन राख्ची तोने सिर्म मेरे पती की शरीर को चीना है उरके याद उंका नहीं वो दिन्दा है वो दिन्दा है मेरे दिल मेरे सासो मेरे अत्मा मेरे है तो जानती हो कि अगर तुम ने मंगल सूत्र पहना तो लोग क्या कहेंगे अगर नहीं पहनें तो वह लोग कहेंगे कि तुम खूब सुरत हो जबान हो तुमें सहारी की जरुरत है हमेरी रखेल बन जाओ आज मेरी सुनी मांग को देकर उन पापियों के मन में पाप जागा है और जब तक मैं अपनी सुहा को चीनने वाली लोगों की जिंदगी ना चीन लू इस मंगर सुधर को नहीं उठारूगी नहीं उठारूगी मैं नहीं उठारूगी मेरे पती की चीता की आग अब भी मेरे सेने में दैख रही है और अब इस आपको मैं बुछने नहीं दोगे आज मैं तुम्हारे कसम खाते हूँ हमारे होने वाले इस पच्चे की कसम खाते हूँ इस आग में उन पापियों को चला कर राख कर दूगे मैं राख कर दूगे मैं उस दिन विद्वा होने के बाहुजूद भी मेने मंगल सुतर पहना और कसम खाई कि उस नागरास से उसकी जिन्दखी चीन लूगी जेल में मेरी नजर तुम पांचों पर पड़े मैंने देखा तुम लोग भी जुल्म के शिकार हो जालिमों से नफरत करते हो मुझे अंधेरे में उमीद की किरण नजर आई मेरे दिल ने कहा कि मेरे होश के साथ अगर इनका जोश मिल जाए तो एक आर्मी बन सकती है एक ताकतवर आर्मी जिसके जरिये में उस राक्षर से लट सकते हूं उसका मुकाबला कर सकती हूं, उसे तोर सकती हूं मकर इन दोनों ने मुझे तोर दिया फिर एक बार किसमत ने मुझे हारा दिया किसमत ने मुझे हारा दिया पंचम यह औरत हमारे लिए खतरनाख साबित हो सकती है कुछ भी करो मगर जल्द से जल्द पता लगाओ के गीता और उसके साथियों का डाब कहां है ठीक का गभा आर आरब का ब다ा आर आर को अपे लिए हम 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 की का गYourण रड़ाला आरत है का लो ओू नहाए elabor वचय है कॉणल पच्चिगू, पच्चिगू, कच्चिगू, सबसे प्यारा है बन्ना तू पच्चिगू, पच्चिगू, कच्चिगू, सबसे प्यारा है बन्ना तू चांदा गया इत्समीन पे रोशनी हुई हर सू पच्चिगू, पच्चिगू, कच्चिगू, सबसे प्यारा है बन्ना तू पचिकू, बचिकू, कचिकू, सबसी प्यारो ए मुन्ना कू ईया, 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 ईया ईया, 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 ईय दिन गुजर गया रात हो गई, चन्द मामा आओ, खीर तो खिलाओ दिन गुजर गया रात हो गई, चन्द मामा आओ, खीर तो खिलाओ आज कुछ नहीं बात हो गई, मम्मी को न चाओ, नाचिके दिखाओ देख तो लाड़े हर जगव हर तरब चल गया है तेरा जादू अच्छी को बच्छी को कच्छी को सबसे प्यारा है मुन्ना तू रूरूरूरूरूरू मेरा रूप है मेरा रंग है एक दिन बनूँगा मैं भी पापा जेसा मेरा रूप है मेरा रंग है मेरे पास है मेरे संग है होगा ना खिलाना और कोई ऐसा तू मुझे मिल गया मिल गई हर खुशी मुझे पे ना है मेरा काबू अच्चिको बच्चिको चांद आ गया इस जमीन पे रौशनी हुई हरसू चांद आ गया इस जमीन पे रौशनी हुई हरसू अचिकू, अचिकू, कचिकू, सबसे प्यारा है मुन्ना तू अचिकू, अचिकू, कचिकू, सबसे प्यारा है मुन्ना तू कि ये बात तो आप उनके समझ में आ गई खान भाई कि गीताची आप उनसे नफरत करती है कि इसलिए आप उनसे उस बच्चे को दूर रखती है लेकिन एक बात अप उनके समझ में नहीं आई खान भाई तेरे को उस बच्चे से इतना लगाओ क्यों है कवीर मैंने मैंने कभी जिंदिगी में किसी का बुरा नहीं चाहा सच्चाई और इमानदारी को हमेशा मैंने अपना धरम अपना इमान माना मैं टैक्सी चलाता था जो थोड़े बहुत मुठी वर पैसे कमाता उसी में खुश था मैं सिर्फ अपने छोटे खान अपने अपने बच्चे की सूरत देखना चाहता था मैं अपने औरत को हस्पताल लेकर जा रहा था सिर्फ इसलिए कि मैं उनके खिलाफ होट में गवाई देने वाला था कि उन्होंने मेरे शंकर काका का खून किया है उन्होंने मेरी आँखों के सामने मरी अउरत को बड़ी बेरहमी से मार डाला कभीर मी आँखों के सामने मेरी धुनिया ुजड़ आपई। कर दिया अपने आपको कानून के हवाले होगे मुझे फांसी की सजा मुझे दुख नहीं हुआ कबीर मैं इतना कभी नहीं टूटा था जितना आज टूट चुका है इस इस बच्चे में मुझे अपना बच्चा नदर आता कभी इस बच्चे में मुझे अपना बच्चा नदर आता कभीर या औरत जब इस बच्चे को मुझे से दूर रखती है मुझे इसे चूने नहीं देती मेरा खून मेरी आत्मा खौन उटती कभीर मुझे समझ में आदा मैं क्या करूँ मेरी समझ में आदा मैं क्या करूँ कवीर क्या मैं इतना बुरा इंसान हो कि मैंसे छूभी नहीं सकता नहीं खान खान चुबकर खान सबाल अपने आपको तू बुरा आदमी नहीं है खान तू बुरा आदमी नहीं है बुरा तो मैं हूँ खान पैसा कमाने के लिए मौत का सौधा करता था इस देश के दुश्मनों और आतकवादियों को बंब बना कर बेचता था हर एक दिन उन्ही लोगा ने मेरे ही बनावे बंब से मेरे ही बस्ती को ड़ा दिया हर सबसे पहले उजड़ने वाला घर कोई और नहीं मेरा अपना था तेरा लोग थे उस घर में किसी की लाश तक नहीं मिली तब जिन्दी की में पहली बार पता चला कि जब कोई अपना मरता है तो कलेजा कैसे भटता है खानगर हम चाहें तो इस बच्चे को हम गले लगा सकते हैं कि यह बच्चा हमारी गोध में खैल सकता है कैसे कबीर कैसे कबीर कैसे कैसे तु एक बार पता इस बच्चे के लिए में अपनी जान तक दे सकता हो最ев moments ऐना ही जान देने होगी जान लेनी होगी झाल, झाल झाल, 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 झाल झाल, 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 झा क일 था कर अथिए कि अजड़ lug Twelve नच्ट लगव एड़ पंप कि इड़ तौब कि यह कि पर को खार lंद तुम्हारी पिस्तोल से गोलिया मेने निकाली थी क्योंकि उस शायतान का खात्मा मेरे हाथ तो होगा उसे सिर्फ मैं मारूगी तुम लोग नहीं बेचर चौवीस खंटे के अंदर अंदर गीता रोज के पांस साथी मेरे सामने होने चाहिए वरना मेरी तीसरे आँख खुल जाएगी और तुम अच्छे तरह जानते हो नाकराज के तीसरे आँख खुलती है तो क्या होता है जाओ यह बगवान यह क्या अनर्फ हो रहा है यह कौन है जिसने इस गाउं की बरसों पुरानी परंपरा को तोड़ दिया हां भाई साथ कई बरसों से इस मंदिश्ट जिर में सिर्फ नागराज जी और उनके बुर्भों ने तो पूझा की है आज इसे नागराज के कहर से कोई नहीं बचा सकता आज आज दिकिते आज दिकिते कर दो कर दो कर दो कर दो जैए फलेनाच कौन है तु जिसने हमारे इजाज़क के बगार हमारे पुर्खों के मंदिर में कदम रखने की जुरुरत की तु तु हाँ मैं याद है मैंने कहा था कि तेरी मौत मेरे हाथों लेकिये आज वो दिन आगया नागराज तु भूल गई हमने तुससे क्या कहा था मर गये नागराज को मानने वाले तु जानती नहीं शिप की कितनी बड़ी किरपा है नागराज पे और तु उसे मानने के लिए शिप के ही मंदिर में चली आईगी तेरी मौत के लिए ये जगा इसलिए चुनी है नागराज कि तेरी आँखे बंद होते ही सारे गाउंवालों के आँखे खुल जाए कि जिसे वो शिप का सबसे बड़ा भक्त मान देते वो कितना बड़ा पापी और नीच थो इस और को गिरप्तार कर लो मैं तुझे चुड़ोंगी ने मालको हमें मलूम था कि यहां पर जरूर आएगी इसलिए सारी तैयारियां करके आया हूं हमारे देवता समान नागराज जी पर हमला करेगी उन चार अंग्रक्षकों की हत्यारण है तु यहां से बच करने जाएगी अटाव शेक शुकर मनाज तु बच गया नागराज लेकिन गयाद रखना मैं तुझे दिन्दा नहीं चुड़ोंगी बंखता शेक हलो तुम सारे पुलिस वालों को लेकर चले जाओ फारण मुझे पूरा पुलिस सेशन खाले चाहिए कीता और उसके साथ ही कानून के तबाद में पहले हमारे मुझरिम है अब उनसे पहले हम हिसाब चुकाएंगे उन्होंने आज जो यह हिम्मत की है उसकी उन्हें सदा मिलेंगी और वो सदा कानून नहीं मैं दूंगा मैं अपने हातों से दूंगा वैसे तो औरत मेरी कमजूरी है लेकिन मैं आज तेरे साथ त्यार करने नफरत का सुलुक करूँगा मर्द का बच्चा है तो एक बार सिर्फ मेरे हाथ खोल दे तुझे खुद बता चल जाएगा कि औरत तेरी कमजूरी है या तो औरत से कमजूर है हमारे नागराज साहब जानती है कौन है वो इस देश के सबसे बड़े उगरवादी असलाब बारूद के सबसे बड़े रपारी उन पे हमला तुने जो हम सब को जखम दिये है आज उन सारे जखमों को सूच समेट वापस करूँगा तुझे पता तेरे बागी के साथ दिका है बारूँ अबन्या एक तेरे नन सारे बड़े लिस्वादी झाल झाल जीतर जी मुन्ना के लहे जिस पच्छे को अनाथ होने से बचाया जिस पच्छे को अनाथ होने से बचाया उसे गले नहीं लगाओगे कीता जी आपने हमें माफ कर दिया अगर आज भी तुम दोनों को माफ नहीं किया तो बगवार मुझे कभी माफ नहीं करेगा शुक्रियों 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 खान भार मुन्ना बाभी क्या हुआ तुम रो क्यों रही हो आज पहली बार मुझे अपने टैरी की असलियत का पता चला है वी गीता ची शायद यह असलियत मुझे न खुले इसलिए बजपन सही उन्हें अपने से दूर रखा लेकिन आज तक मैं दूर रहे के भी अपने डैडी से इतना दूर नहीं थी जितना आज उनके करीब होके दूर हो गई हूं तुम्हारा दुक मैं समझ सकते हुआ भी लेकिन शायद इसी को किसमस कहते हैं कि इनसान जिसे कभी दूर नहीं रह सकता अक्सर उसी से दूर होकर जिनना पड़ता है देगा वेम साब ये दिखे ये दिखे मुनाश कितना खुछ नदर आ रहा है ये इसलिए खुशे खान कि आज पहली बार इसके आर्मी पूरी हो गई है शायद आज पहली बार इसे लग रहा है कि इसके पिता के कातिलों को अब सदा जरूर मिलेगी ये मुस्कुराहट नहीं जंग का एलान है उस जंग का जो इसके पिता मेजर अर्जन सिंग ने शुरू की थी और खत्म हम करेंगे हो गई तैयार हमारी आर्मी हो गई तैयार हमारी आर्मी मानेगी नहार हमारी आर्मी होसले बारूतों वाले सास में है ज्वाला सिंदगी ने मारा हमको मौत ने है पाला हो गई तैयार हमारी आर्मी मानेगी नहार हमारी आर्मी सर जुकाए बैठा क्यों भला मेरे मीत मुश्कुरा सास कोई हाथों में उठा नया गीत गुनगुना आधी को रोक ले तुफा को मोड़ दे सारे चहाने को हम पिछे छोड़ते आगे हमेशा पड़ती ही जाएगी तहरे की नयार हमारी आर्मी हो गई तयार हमारी आर्मी जान से भी प्यारी है हमें एक दूसरे की जाएग एक दूजे के लिए सदा खूंगे हम यहां कुरबा आखों में हाव है जीने में जोश है खुशियों की रात है अब किसको होश है उड़के कभी भी वापस ना आएगी जीते की सवबार हमारी आर्मी हो गई तयार हमारी आर्मी होशले बारूदों वाले तास में है ज्वारा जिन्दगी ने मारा हमको हो तुशियों तो जोच ह। दाबराओ बच्चे की शकल बिल्कुल बात पगई है मेजर लगता है जैनी जैनी खबरदार अगर इस बच्चे पर आज भी आई तो विदेश में पढ़ने का मतलब यह तो नहीं कि अपने पाप से बात करने की तमीज भी भूल जाओ ले जो इसे मेरे बेटी को मेरे खराब भड़काया मेरे दोस्त के बेटे को माँ डाला अब तुम्हारे इस बच्चे को बार अगर मेरे बच्चे के जिसम पर एक खराज भी आये ना नागराज तो कसम है मुझे उस भगवान के जिसका भकते तो तेरी मौत तुछ पर इतनी मुश्किल कर कि मरने से पहले सो बारमरी गतर मर गये नागराज को माँने वाले हैं बान दो इन हमजादों को और टाइमबं लगा दो वागे चब को कालकोटी में डाल दो वह भी गोभी नहीं दी चोड़दे इने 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 पीज दाड़दे छोड़ दीजे, छोड़ दीजे इने रड़ी, बीचाने, छोड़ दीजे शुब जाब बैठे हो एक बार अप उनके हाथ खुल जाए, उस नागराज के चिथड़े उड़ा दूगा इसी बंप से मुद्धई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है, जो मन्जूर खुदा होता है आप, जिन्दा है? ये मेरी खुश नसीबी है और तुम लोगों की बद नसीबी है जो मैं बच गया जिन्दा रहने के लिए मैंने मात के साथ जंग लड़ी है हरामजादों लेकिन जेलर पहले ये बम तो निकालो, जो नागराज अप उनको लगा कर गया है हमें गीता और उसके बच्चे को बच्चाना है जेलर गीता का बच्चा? हाँ, गीता का बच्चा जिस मिट्टी पर गीता का सुआग मिटा था उसी मिट्टी पर उसके सुवाग की निशानी एक नन्ने से प्यारे से बच्चे ने जनम लिया है जेलर साब नागराज गीता जी और मुन्ने को उठा ले गया जेलर साब वक्त बहुत कम है अप उनको अपनी चान की परवा नहीं जेलर लेकिन इस महाभारत में वो शेतान नागराज मरेगा गीता और मुन्ना नहीं गीता और मुन्ना नहीं जै भुलेनाथ तुमारे आर्मीन खत्म हो गई लेकिन चैन तुम मुझे तभी मिलेगा नागराज जब इसकी आर्मी के साथ साथ ये भी खत्म हो जाएगी इसकी जान इसके जिसम से मैंनी हाथों से निका दूँगा अंचम शान तुम्हाइब सब मौका मिलेगा तुम्हें तुम ही मारोगे इसे मगर इतने आसान मौत नहीं तरबा तरबा करें हम देखना चाहते हैं कि मां के ममता अपने बच्चे को कब तक हमारी तीसरी आँख के कहसे बजा सकती है तो यार करो इसे और हमार दरबार में पेश करो इक बीती हुए कहानी है इक बीती हुए कहानी है तेरी मेरी दुश्मनी पुरानी है तेरी मेरी दुश्मनी पुरानी है किस दिल की आँप उछानी है तेरी मेरी दुश्मनी पुरानी है तेरी मेरी दुश्मनी पुरानी है पुश्मनी पुरानी है तेरी मेरी दुश्मनी पुरानी है हुआ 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 है तूने मुझे जलाया है करदम तेरी जुकाओंगी जिन्दा तुझे जराओंगी जिद मैंने आज ठानी है तेरी मेरी दुश्मनी पुरानी है तेरी मेरी दुश्मनी पुरानी है हर जिरी दुश्मनी दुश्मनी पुरानी है मैंने ख़सम भी ठाई है तेरी ख़जा भी आई है मैंने ख़सम भी ठाई है तेरी अजा भी आई है कोई नहीं बचाएगा तु इस जहां से जाएगा मुझे तेरी चिता जलानी है मुझे तेरी चिता जलानी है तेरी मेरी दुश्मनी आई है तेरी जलानी है मुझे गलानी है परचाँ परचाँ मुझे ठाई है परचाँ झाल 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 करुम फार नoop करकंपर झॉर इ reflex पापी मिदा पापी इस महा भारत में अभी मन्यू नहीं मरेगा खाप ना पाप कभी इस ना तुने हमारे दोस्तों को मारा है अब हम तिछे जिन्दा नहीं छोड़ेंगे तुम लोग नहीं मारोगे यह अज़े यह हर हाल मेरे हाथों म अलेगा नहीं किता जी इसने हमारे खान और कभीर भाई को मारा है मैं इसे जिन्दा नहीं छोड़ूँगा नहीं करतार पिछे अटो अरे मर गए नागराज को मानने वाले तो जैसी लाचार औरत एक बेबस मां और विद्वा मेरा क्या विगा लेगी नागराज कर डसा हुआ पानी तद नहीं मामता जिपकी मुहिमा है नागराज में आज तेरे साथ साथ तेरी ओलाग को भी मौत के खाट उतार दूगा मैं भापी यहीं वो तल्वार है जिससे शैतान ने मेरे भाईया को मारा था नागराज आज नहीं बचेगा तो पाखंटे भागत किसी भगवार के कृपा नहीं है तुछ पर आज में तेरी बरी चलाओगी आजिसे कोईने की लोकसा ता डे अव oh ह।ह यह यू अ करो प्लेक्ट कि प्लेक्ट कर दो, झाल रने दो! इह ए अजए भस बना दोसे वर रही है दोसे प्रॉबpa प्रपॉग कि ज भघ हुआ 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 अब इस जूटे मेजर की जिम्धारी तुम पर है भया इसे अर्चुन की तरह नीडर और भावतोर बनाना भया मेरे वज़े से तुम्हें जलील होना पड़ा आज मैं अपने आपको तुम्हारे और कानुन के हावाले करते हुआ क्या अले बिड़ो अरे पीटा मुना मुना यह तुम्हारी ममी है अपनी ममी से नहीं मिलोगे मिलूंगा जा ममी वना वना! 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 किया हो गया? मुना!! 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 माम्मी!! देखो, ऐसा मसक दोबारा मत करना मैं तुमसे कभी बात नहीं करूंगी ऐसा कभी मत करना अच्चिकु बच्चिकु का च्चिकु जबसे प्यारी है ममी तू ममी आप यू चलो कि दा